गौतम, बुध अपने शिश्यों के साथ लगातार यात्रा पर रहते थे उन्होंने नियम बनाया था कि मौनसून के मौसम के दौरान उन धाई महिनों के लिए आप एक ही जगा पर रह सकते हैं उन सन्यासियों और भिक्षूओं के लिए जो उनके साथ थे एक नियम था कि आपको दो दिन से ज्यादा किसी भी जगा पर नहीं रहना चाहिए आम तोर पर भिक्षूओं को कई घरों में आसरा दिया जाता था इसलिए उन्होंने ये नियम बनाया कि दो रात से ज्यादा आप एक घर में नहीं रह सकते वरना उस परिवार पर काफी बोच पड़ेगा वो दस लोगों को आसरा दे रहे हैं आप वहाँ एक महिने के लिए मत रुकिए सिर्फ दो दिन होना तो ये एक दिन चाहिए था लेकिन दो इसलिए क्योंकि आप इतना लंबा सफर तै करके आए हैं थोड़ा आराम मिल जाए लेकिन मौनसून के मौसम के दोरान उन्होंने कहा कि दो से धाई महिने तक आप एक ही जगा पर रह सकते हैं क्योंकि मौनसून के मौसम के दोरान जंगलों के रास्तों से होकर गुजरना खतरनाक होगा और कई लोगों की जान भी जा सकती है तो ये एक ऐसा ही समय था वो एक बड़े शहर में ठहरे और वो बहुत सारे घरों में रहने लगे भिक्षू लोगों से भिक्षा माँगने के लिए बाहर निकले आनन्द या आनन्द तीर्थ जिस नाम से उन्हें जाना जाता था वो भिक्षू बनने से पहले गौतम के बड़े भाई हुआ करते थे वो भी बाहर निकले वहाँ शहर में एक वैश्य रहा करती थी उसने आनन्द को भिक्षा दी उसकी तरफ देखा एक सुन्दर जवान आदमी लंबी कद काठी उसने कहा मैंने सुनाये कि भिक्षू कई घरों में रहनी की जगण ढून रहे है तुम मेरे आकर क्यों नहीं रहते तुम अपने गुरू से पूछने वाले हो जाकर पूछो मैं भी देखूं कि वो क्या कहते हैं तो आनन्द अपने दिन भर की भिक्षा लेकर वापस पहुंचे गौतम बैठे थे वो आये और उन्होंने भिक्षा उनके चर्णों में रख दी सारे लोग जहां भी जाएं उन्हें भोजन और रहने की जगा का इंतजाम करना था तो आनन्द ने पूछा इस तरह ये महिला मुझे न्योता दे रही है क्या मैं वहां रह सकता हूँ गौतम ने कहा अगर वो आपको इतने प्यार से आमंत्रित कर रही है तो आपको वहां जाकर रहना चाहिए शहर के लोग जो वहां बैठे थे उन्होंने कहा क्या एक सन्यासी जाकर एक वैश्या के घर में रहेगा बहुत हो गया ये आध्यात्मिक प्रक्रिया ब्रश्ट हो गई है गौतम ने उन्हें देखा और कहा आप इतने परिशान क्यों हो रहे हैं वो महिले इन्हें न्योता दे रही है इन्हें वाह रहने दीजिए इसमें परिशानी क्या है वो सबी खड़े होने लगे और उन्होंने चिलाना शुरू कर दिया उन्होंने कहार रुखिये मैं इस मार्क पर हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये जीने का सबसे शक्तिशाली तरीका है अब आप मुझसे कह रहे हैं कि उसके तरीके मेरे तरीकों से ज्यादा शक्तिशाली है अगर यही सच है तो मैं भी जाकर उसके साथ शामिल हो जाता हूँ मैं यहाँ हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये जीने का सबसे अनमोल और शक्तशाली तरीका है अगर आपको लगता है कि उसके तरीके मेरे तरीकों से बहतर हैं तो मुझे भी वहाँ जाकर शामिल हो जाना चाहिए क्योंकि अगर आप एक सचे साधक हैं तो ऐसा ही होना चाहिए अगर आपको कहीं ज्यादा उंची चीज मिलती है तो आपको वहाँ जाना चाहिए फिर लोग चिलाने लगे और कुछ लोग चले भी गए फिर आनंद गए और उसके साथ रहने लगे मौनसून का समय था बारिश के वज़े से ठंड बढ़ जाती है आनंद ने पतली सी धोती पहनी हुई थी तो उसने उन्हें एक अच्छा सा रेशम का कपड़ा दिया उन्होंने खुद को धंक लिया तब लोगोंने देखा देखो वो तो गया उसने बढ़िया खाना बनाया और उन्हें परोसा उन्होंने खा लिया फिर शाम को उसने उनके लिन रित्त किया वो बैठे रहे, बहुत ध्यान से देखते हुए पूरी सतर्कता के साथ, फिर जब लोगोंने संगीत सुना, अब तो खेल खत्म चीजें ऐसे ही चलती रही, जब वक्त खत्म हो गया, जब बारिश बंद हो गया, जब जाने का वक्त आया, तब आनंद गौतम के पास आये और उनके साथ एक महीला भिख्शु थी सत्य के मार्क पर चलना हमेशा से शक्त शाली रहा है, लेकिन कई बार ये उचाईयों तक पहुंचा है, पर कभी मुख्य धारा नहीं बना मैं देख रहा हूँ कि आज कम्यूनिकेट करने के हमारी क्षमता की वज़े से, टेकनॉलोजी की वज़े से, इनसान की चाहत, सत्य को खोजने की इनसान के अंदर की स्वाभाविक चाहत, ये कोई सिखाई हुई चीज नहीं है, ये कोई ऐसी चीज नहीं है, जो लोगों को स दिखाई गई है कि आपको सत्य की खोज करनी चाहिए, ये इनसानी बुद्धी के लिए स्वाभाविक है कि वो सबसे उची चीज को खोचती है, किसी भी इनसान को अगर एक मौका दिया जाए, ये चुनने का, कि या तो यहां रहिए या वहां, तो वो हमेशा कहेगा, मैं वहां रहना चाहता हूं, अभी हो सकता है कि वो यहां फसा हुआ हो, पर उसके इच्छा हमेशा सबसे उची जगा पहुँचने की होती है, बात सर्फ इतनी है कि हमें उसे दिखाना होगा, कि शराप के नशे से उची चीज भी होती है, ड्रक से उची चीज भी होती है, सामा मैं उसे ये समझाना होगा कि एक ज्यादा उची संभावना मौजूद है। हमेशा से बहुत से रिशी, संद, योगी और गुरू ऐसा करते आए हैं। लेकिन जैसा कि मैंने कहा वो सजन लोग थे। उनके पास मेरे जैसी आवाज नहीं थी। उनके पास माइक्रोफोन नहीं था। उनके पास ऐसे उपकरण नहीं थे जिनसे वो दूर किसी से बात कर सकते। वो सिर्फ इतने ही लोगों से बात कर पाते थे। इसके बावजूद उन्होंने जबरदस्त काम किये। उस समय के हालातों में उनमें से कईयों ने कृपा और उर्जा के माध्यम से जबरदस्त काम किये। उन्होंने अपने आसपास के लाखों लोगों को रूपांतरित किया। उन्होंने अपने आसपास के लाखों लोगों को सत्य के मार्क पर अग्रसर किया। और सत्य की शक्ती का एहसास कराया पर अब वक्त आ गया है जहां कम्यूनिकेट करने के हमारी क्षमता इतनी बढ़ गई है कि हम सत्य को घर घर तक पहुँचा सकते हैं हम सच को हर किसी के दिल और दिमाग तक पहुँचा सकते हैं इससे पहले कभी ये मुम्किन नहीं था टेक्नालोजी ने हमें ये सहूलियत दी है मुझे लगता है कि ये सत्य को मुख्यधारा बनाने का सबसे अच्छा समय है ये सच्चे बनने को, सच जानने की अभिलाशा रखने को और सच की खोच करने को इस ग्रह की सबसे बड़ी ताकत बनाने का अच्छा समय है क्योंकि हमारे पास ऐसे साधन है जो पहले किसी के पास नहीं थे